नमस्कार, आप देख रहे हैं Bhavyashri News और मैं हूं आपके साथ आदित्य। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि kaun banega crorepati season 13 यानी कि kbc 2021 में प्रतिभागी के पास जो personal interview call जाने वाला है वो कब तक जाने वाला है वो आज इस वीडियो में बताने वाले हैं। और साथ ही साथ personal interview से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले जो व्यूवर्स की तरफ से अधिकांशतः ये पूछा जा रहा है कि आखिर जो personal interview का आखिरी डेट है वो कब तक है, तो हम आपको बता दें कि 24 जून से लेकर 3 जुलाई, लगभग आप 4 जुलाई पकड़ के चल सकते हैं कि 24 जून से लेकर 4 जुलाई तक जो है प्रतिभागी का personal interview होने वाला है। और वो भी प्रतिभागी को अपने कैपिटल में जाकर जो है वहाँ पे अपना personal interview देना होगा, जहाँ पे केबीसी टीम के द्वारा जो है बुलाया जाएगा। मोस्टली देखा जा रहा है, अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में जितने भी लोगों को का सिलेक्शन हो रहा है personal interview के लिए, उनको जो है लखनऊ में बुलाया जा रहा है। तो अधिकांशतः मोस्टली केबीसी की तरफ से यही टारगेट किया गया है कि जिस स्टेट के प्रतिभागी को personal interview के लिए चयनित किया जा रहा है उस प्रतिभागी को उस स्टेट के कैपिटल में जो है बुलाया जा रहा है। तो आप पकड़ लीजिए कि आप जिस स्टेट में रहने वाले हैं अपने राज्य की राजधानी को आप देख लीजिए कि अगर आपका सिलेक्शन होता है personal interview में तो आपको मुंबई आने की ज़रूरत नहीं है। आप अभी अपना personal interview जो है वो अपने राजधानी में जाकर ही दे सकते हैं। और वहीं पे केबीसी टीम जो है अपना वो लगाकर रखी हुई है ताकि जो भी प्रतिभागी हैं उनको मुंबई आने की ज़रूरत नहीं पड़े। जो प्रतिभागी जिस राज्य के हैं अपने राज्य में ही जो है कम से कम personal interview सबमिट करें। और personal interview के बाद जो है सिलेक्शन होगा कि आप मुंबई आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं। तो ये हम दूसरे वीडियो में आपको बताएंगे कि क्या प्रतिभागी personal interview अपना देने के बाद भी क्या वो डिस्कनेक्ट हो जाते हैं, क्या फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट राउंड के लिए जो है उनको नहीं बुलाया जाता है। इस बात की चर्चा हम दूसरे वीडियो में करेंगे। लेकिन इस वीडियो में मेन जो पॉइंट था कि आखिर प्रतिभागी के पास आखिरी डेट कब तक होगा personal interview का, तो हम आपको बता दें कि आप बिंदास 24 जून तक जो है इंतजार कीजिए। 24 जून तक personal interview का जो कॉल है वो काफ़ी फास्ट होगा, यानी कि प्रतिदिन जो केबीसी टीम का एक आंकड़ा है कि 800 प्रतिभागी को जो है हमें सेलेक्ट करना ही करना है, तो वो प्रतिभागी यानी कि वो जो कॉल रेट होगा वो सेम गति से चलेगा। लेकिन यहाँ पे हम आपको ये भी नहीं बोलेंगे कि 24 जून के बाद जो है personal interview call बिल्कुल जो है वहाँ पे स्टॉप ही हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। केबीसी के अगर हर सीजन की बात करें तो हर सीजन में जब आखिरी डेट केबीसी के गाइडलाइंस के आधार पर दिया जाता है तो उसके बावजूद भी कुछ प्रतिभागी के पास जो है कॉल जाता है। इसलिए हम तो आखिरी डेट आपको बता रहे हैं, चूँकि 24 जून से जाहिर सी बात है जब 24 जून से लेकर 3 जुलाई तक केबीसी टीम जो है प्रतिभागी का फेस टू फेस बैठाकर जो है पर्सनल इंटरव्यू लेने वाला है, इसका मतलब साफ हो जाता है कि अब सिलेक्शन का प्रक्रिया जो है वहीं पे समाप्त हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, आप 24 जून के बाद जो है लगभग 10 दिन तक इंतजार कर सकते हैं। 10 दिन आगे तक भी जो है पर्सनल इंटरव्यू का कॉल जाता है। हाँ, सिर्फ फर्क ये होगा कि अभी जो कॉल की स्पीड है, अभी जिस तरीके से प्रतिदिन प्रतिभागी के पास कॉल किया जा रहा है वो स्पीड रेट जो है कहीं ना कहीं बहुत कम हो जाएगा। हो सकता है 24 जून के बाद जो है अगर दिन भर में 20 भी प्रतिभागी का सिलेक्शन हो जाए, 20 व्यक्ति के पास भी जो है केबीसी टीम की तरफ से पर्सनल इंटरव्यू कॉल चला जाए तो ये भी गनीमत होगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि 24 जून के बाद जो है कॉल जाना बंद हो जाएगा, बिल्कुल नहीं। कॉल आपके पास जाएगा लेकिन कॉल का रेट जो है वो बड़ा ही कम हो जाता है। तो जो प्रतिभागी मेन कंफ्यूज है या फिर अपना इंतजार कर रहे हैं कि आखिर उनको कब तक इंतजार करना चाहिए पर्सनल इंटरव्यू का, तो नॉर्मली ऐसे तो आप इंतजार करेंगे तो 24 जून तक आप इंतजार कीजिए, बाकी 10 दिन एक्स्ट्रा आप आगे तक जो है इंतजार कर सकते हैं। चलिए दूसरी चीज़ पर्सनल इंटरव्यू से फैक्ट हम आपको यहाँ पे ये बता दें, पहले ही यहाँ बताए हैं कि क्या पर्सनल इंटरव्यू में जाने के बाद प्रतिभागी वहाँ से भी डिस्कनेक्ट हो जाते हैं, तो ये तो एक मेन मुद्दा है। पर्सनल व्यू का एक सबसे बड़ा मेन मुद्दा है जिस पे चर्चा हम दूसरे वीडियो में करेंगे। लेकिन इस वीडियो में काफ़ी सारे ऐसे प्रतिभागी हैं जो पर्सनल इंटरव्यू को लेकर जो है कंफ्यूज हो रहे हैं, तो वो आपको यहाँ पे कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग सोच रहे हैं कि क्या पर्सनल इंटरव्यू में भी हमसे जीके पूछा जाएगा या फिर जीके पूछा नहीं जाएगा, तो हम आपको बता दें, देखिए पहले वाले वीडियो में हम आपको बताए थे कि ये डिपेंड करता है जो आपके सामने केबीसी के टीम लोग बैठे हुए रहेंगे उनके ऊपर डिपेंड करता है। मोस्टली ऐसा होता नहीं है, कोई भी प्रतिभागी जब अपना पर्सनल इंटरव्यू देते हैं तो उस पर्सनल इंटरव्यू के दौरान जितना देर तक आपका इंटरव्यू चलता है उसमें सिर्फ आपके व्यक्तिगत बारे में आपसे रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछा जाता है। लेकिन कई बार ऐसा भी हुआ है कि प्रतिभागी से जनरल नॉलेज भी पूछ दिया गया है, और अगर प्रतिभागी वहाँ पे फंसते, हालांकि जनरल नॉलेज बिल्कुल ईजी पूछा जाता है, लेकिन उसके आधार पे अगर आप उस ईजी जनरल नॉलेज का जवाब नहीं देते हैं तो कहीं ना कहीं केबीसी टीम को भी ये डाउट होता है कि पता नहीं आप घर बैठे जो ऑनलाइन ऑडिशन तक का सफ़र तय किए हैं वो किस आधार पे तय किए हैं, क्या आप खुद अपना ऑडिशन वहाँ पे दिए थे या फिर रजिस्ट्रेशन में पूछे गए सवाल का जवाब आप खुद सबमिट किए थे या फिर किसी और से करवाए थे। तो ये आपके लक के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर केबीसी टीम क्वेश्चन पूछ दे जीके से मोस्टली ये नियम नहीं है, पहले ही हम आपको बताए हैं, लेकिन उसके मूड के ऊपर डिपेंड करता है। अगर पूछ देता और वहाँ पे आप फंसते हैं तो थोड़ा समस्या हो सकता है, बाकी मोस्टली ऐसे होता नहीं है। तो आप personal interview के लिए किसी भी तरीके से जो है घबराइए आप बिल्कुल नहीं, क्योंकि उसमें नॉर्मली जो है सिर्फ व्यक्तिगत आपके बारे में पूछा जाएगा, तो आप बिंदास जाकर अपना personal interview सबमिट कीजिए। हाँ, पिछले वाले वीडियो में हम आपको ज़रूर बताए थे, लेकिन उसमें जो प्रतिभागी मुंबई के रहने वाले थे उनका personal interview जो है मुंबई में होने वाला है। तो इस तरीके से कुछ उत्तर प्रदेश के प्रतिभागी हैं, उनका जो personal interview है वो लखनऊ में होने वाला है। तो ये केबीसी टीम की तरफ से शुरू से एक टारगेट रहा है कि वो जून को जो है वहाँ पे ऐड करता है, इंक्लूड करता है। तो जो आपके स्टेट का मेन कैपिटल है, जो बड़ा सिटी है, उसको वो इंक्लूड करता है और वहीं पे सारे प्रतिभागी को बुलाकर जो है personal interview कराता है। तो खास आप देखिए, अगर आपका सिलेक्शन केबीसी के द्वारा किया जाता है तो आप बिंदास आप यहाँ पे 24 जून तक तो आंख मूंद कर आप इंतजार कीजिए, क्योंकि 24 जून तक कॉल की रेट में कोई भी कमी नहीं होने वाला है। दूसरी चीज़, काफ़ी सारे प्रतिभागी ये पूछ रहे हैं कि किस स्टेट में जो है केबीसी का personal interview call आज आ रहा है। तो ऐसा देखिए, कुछ प्रति क्रिएटर्स आपको ज़रूर बता रहे होंगे कि आज फलाने स्टेट में जो है आने वाला है कॉल या फिर नहीं आने वाला है। तो हम आपको बता दें कि ऐसा किसी भी क्रिएटर्स के पास ये जानकारी नहीं होता है। खुद केबीसी टीम जो होते हैं उनके काफ़ी सारे ऐसे मेंबर हैं, उस मेंबर को ये जानकारी नहीं होता है कि आज जो है केबीसी का personal interview call किस स्टेट में जा रहा है या फिर किस प्रतिभागी के पास जा रहा है। तो ये जितने भी लोग आपको बताते हैं वो नॉर्मल एक आंकड़ा के आधार पे आपको बताते हैं। सर्वे के दौरान वो देख लेते हैं कि, कि किस स्टेट में किस प्रतिभागी के पास गया है और उसी के आंकड़ा के आधार पे वो आपको बता देते हैं कि फलाना स्टेट में जो है personal interview call आ रहा है। लेकिन इसका फिक्स डाटा किसी भी क्रिएटर्स के पास अवेलेबल नहीं होता है, चूँकि ये जितना भी डाटा होता है ऑनलाइन ऑडिशन तक, जब kaun banega crorepati में अपना आप ऑनलाइन ऑडिशन देते हैं तो सारा डाटा जो है वो पब्लिक डोमेन में होता है। लेकिन जैसे ही आप ऑनलाइन ऑडिशन के आगे पहुंचते हैं, यानी कि personal interview की प्रक्रिया से लेकर केबीसी के मंच तक पहुंचने का जितना भी सफ़र होता है वो सारा का सारा जो डाटा है वो प्राइवेट मोड में होता है, यानी कि किसी भी पब्लिक को ये जानकारी मालूम नहीं चल पाता। दूसरी बात, जितने भी प्रतिभागी जो है चयनित किए जाते हैं, चूँकि आपका ऑनलाइन ऑडिशन तक जो डेट है वो बड़े ही जानकारी से आपको मिल जाता है, लेकिन उसके आगे का जितना प्रोसेस होता है, चाहे personal interview हो, फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट राउंड हो, ये सब सारा डाटा जो है बहुत कम मिलता है। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि जितने भी प्रतिभागी के पास personal interview call जाता है या फिर जो प्रतिभागी अपना केबीसी टीम के पास personal interview सबमिट करते हैं, उनको केबीसी टीम के द्वारा जो है सख्त वहाँ पे मना कर दिया जाता है कि आप अपनी जानकारी जो है किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आप शेयर नहीं कर सकते हैं कि आप केबीसी के लिए चुने गए हैं और आप केबीसी के मंच पे पहुंच रहे हैं। जाहिर सी बात है, जब वो प्रतिभागी उनका kaun banega crorepati का एपिसोड जो है शूट किया जाता है तो डायरेक्ट जो है लोग टीवी पे ही उनको देखते हैं कि इनका जो है सिलेक्शन हुआ है। तो ये केबीसी टीम के द्वारा बॉन्ड कर दिया जाता है कि आप अपनी जानकारी किसी के बीच शेयर नहीं कर सकते हैं कि आपका सिलेक्शन हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो ये सब पर्सनल इंटरव्यू से रिलेटेड काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट बातें थी जो हम आपको बताए हैं। लेकिन मेन जो व्यूअर्स ये इंतजार कर रहे हैं कि कब तक हमको इंतजार करना है, तो 24 जून तक तो आप इंतजार कीजिए ही कीजिए, लेकिन उसके अलावा अगले 10 दिन तक और इंतजार कीजिए। उस 10 दिन में भी जो है केबीसी टीम के द्वारा personal interview call जरूर किया जाएगा।